है फ्रेंस विल्कम बैक इस वीडियो के अंदर रतन इंडिया पावर के करेंट चाट पैटन के बारे में डीटेल में समझने बाले हैं कि स्विंग चेटिंग और लॉंग टर्म के लिए खड़ितना चाहिए बेजना चाहिए या होल्ड करना चाहिए तो आज एक दिन और दो आया है SGVN और रॉतन इंडिया इंटरप्रेस के बारे में पिछले दिन भी रैलिस इंडिया लिमीटेड टाटा कॉर्परेशन के बारे में मैंने डीटेल में अनलाइस किया था यह सारा वीडियो आप आई बटन पर जाके देख सकते हैं या चैनल के वीडियो सेक्शन में आप देख सकते हैं जहां पर मैंने डीटेल में प्राइस अक्षन को एनलाइस किया है जहां पर मैंने पिछले दिन आपको बताया था कि अगले दिन थोड़ा से गिद सकता है और इस यह के अंदर और भी बहुत सारा लॉंग टरम के लिए जो पॉबिलिटी है वो भी डिसक कोशिश किया था और यहां पर जिनरेली एक फॉर्मेशन के अंदर तीन स्पाइक होता है और तीन स्पाइक करने के बाद यह थोड़ा सा उपर जाने के साथ साथ यहां पर डॉबल बॉटम भी क्रेट कर लिया है और डॉबल बॉटम के बाद जिनरेली टूलेक फॉर्मेश और अच्छा खासा इसने दो पॉइंट से ब्रेक आउट किया है तो यह दो ब्रेक आूट के बाद करेंगा तो यहां पर कॉशिश कर रहा है तो यहां पे किस तरीके से आपको कंपनी के अंदर को मैनेज करना चाहिए या अगर आप पोजिशन क्रेट करना चाहते हैं तो यहां पे कौन सा फॉर्मेशन हो सकता है या कौन सा पॉब्लेटी हो सकता है तो करें लिए आप देख सकते हैं यहां पे लॉंग टम कंसुलिडेशन के बाद कंपनी के सेयर प्राइज ने अच्छा खासा ब्रेक आउट किया है ब्रेक किया है ब्रेक आउट के बाद का जो बार है वहां पर एक छोटा सा टेल था नीचे की तरफ और यह जितना उपर गया है दीची की तरफ यह पता चलता है कि कंपनी के शेयर प्राइस को इस तरीके से उपर जाने की कोशिश किया है चोटे टाइम फ्रेम के अंदर या वन अंदर आपको ज़्यादा देर तक होल नहीं करना चाहिए क्यूंकि यहां पर वह कभी भी रिवर्स करने की कोशिश कर सकता है तो यहां पर कोई प्रेयर प्राइस अक्षन के ना होते हुए इसने इमीडियेटली एक बीग बेर बार क्रेट किया है एक हायर हाई के साथ और यहां पर लगाता नीचे आने की कोशिश किया है और यहां पर कोई प्रीवेस वर्निंग भी नहीं था मगर यहां पर वर्निंग सिप यही था कि कमपनी का शेयर प्राइस अनसस्टेनेबल मूब क्रेट कर रहा था और इस टाइप का जो अनसस्टेनेबल मूब होता है जहां तो यहां पर 8.12 और नीचे का यहां तक प्राइस पॉइंट नेक्स्ट आ सकता है और उसे अगर तोड़ के नीचे जाता है तो फॉर्धर इसका प्राइस 550 के आसपास भी आ सकता है तो करेंड लिए अगर कंपनी के शेयर आप होल्ड कर रहे हैं तो यहां पर करेंड सीच्वे तो यहां तक इसका stop loss बनता है यहां यह जो candle है इसके immediate नीचे और यहां पर फर्स जो आपके लिए take profit बनता था 8.10 के आसपास क्यूंकि यहां पर आप देख सकते हैं company का share price जो oh stop के आसपास जब यह चला आया था तब यहां पर आपके लिए एक अच्छा खासा target बनता था उसे अगर तोड़के यह उपर जाता है तो 9.60 यानि यह जो top है इसके आसपास इसके आसपास का होना चाहिए तो इस बनता है वो है यहाँ पर एग लेक के थ्रू यह नीचे आने की कोशिश किया है क्योंकि यहाँ पर कोई भी significant pullback इसका नहीं है तो जहां पर भी यह रुकेगा हो सकता है यह थोड़ा सा pullback करने की कोशिश करेगा अगर यह नीचे आने की कोशिश करेगा अगर यह नीचे आने क strongness है अगर यहाँ पर कोई भी strongness नहीं है fundamental के अंदर overall market का जो condition है वो खड़ाब रहता है तो share price और भी नीचे आ सकता है जहाँ पर आपका probability यही बनता है कि long time के लिए आपको इसके अंदर कोई भी अच्छा खासा swing position नहीं मिलेगा तो यहाँ पर current situation में कोई तो swing position के लिए buying point नहीं है मगर यहाँ पर अगर आप share को hold कर रहे हैं तो simply आपको निकल जाना चाहिए मगर यह fully आपके उपर based है आपके analysis के उपर based है कि आप क्या सोचते हैं company के technical analysis के बारे में और यहाँ पर अगर long term के लिए आप company के अंदर invest करना चाहते हैं तो long term chart के अंदर अगर आप देखे तो multiple time इसने breakout किया है तो breakout को यहाँ पर sustain करवाने के लिए इसे थोड़ा सा two leg formation के साथ नीचे आना होगा फिर जीस bear channel से यह नीचे आया है उसे breakout करके अच्छा खासा strongness के साथ उपर जाना होगा फिर थोड़ा सा pullback के साथ वो नीचे आके अगर फिर उपर जाने की कोशिश करता है तो यहाँ पर आपके लिए नया long term के लिए buy होगा क्योंकि यहाँ पर starting से अगर आपको थोड़ा सा profit चाहिए तो इस तरीके के formation के लिए आपको wait करना होगा और अगर आप simply technical को ना follow करते हुए आप fundamental के उपर बेस करके company के शेयर के अंदर anti और exit करते हैं तो आपको company के quarter on quarter result को तो जरूद देखना चाहिए company के fundamental analysis, financial analysis के साथ management analysis और future prospect के बारे में analysis तो आपको करना है चाहिए और company जिस sector से belong करता है future में उसका probability कौन सा है वो भी आपको समझ में आना चाहिए नहीं तो future में कब company के share से आपको exit लेना है वो आपको समझ में नहीं आ जाएगा और big loss आपको face करना पर सकता है तो simply यहाँ पर आपके लिए currently कोई swing position नहीं बन रहा है और long term के लिए भी मैं अभी कुछ भी suggest नहीं कर सकता जब तक company का share एक point पर आके यहाँ पर अच्छे खास से साथ उपर जाने की कोशिश ना करे और fundamental के बारे में आपको थोड़ा सा research करना चाहिए अगर आप company का financial analysis कैसे करते हैं नहीं जानते हैं आपको समझ में नहीं आता है प्लेलिस्ट का आप जाके step by step सीख सकते हैं जहां पर डीटेल में आपको समझाया गया है टेलिग्रम चैनल को भी जॉइन कर लिजिए क्योंकि सटेंड आकर कोई opportunity इमर्ज होता है swing trading और long term investment के अंदर तो वही पर पहले अपडेट दिया जाता है क्योंकि वीडियो बनाना बहुत ज्यादा time consuming हो जाता है टेलिग्रम चैनल का लिंक नीचे description पर दिया हुआ है आप जाके join करके रख सकते हैं मिलते हैं अगले वीडियो पर अब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए thanks for watching and happy investing